नमस्कार फ्रेंड्स, मैं रवि कुमार। आज हम राजस्थान भूगोल की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए अपन पढ़ेंगे मध्य अरावली। जैसा कि आपको पता है, अपन ने उत्तरी अरावली पूरी पढ़ ली है और जो मध्य अरावली वो स्टार्ट अपन करने जा रहे हैं। देखो बच्चों, मैं आपको विस्तार से पढ़ाऊंगा, बस आपसे एक अनुरोध है, यदि वीडियो अच्छा लगता है तो अपना फीडबैक ज़रूर दें और साथ में वीडियो के आराम से नोट्स बनाते रहिए। ये प्रत्येक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अब देखो बच्चों, अपन ने जब अरावली पर्वतमाला पढ़ी थी तो अरावली पर्वतमाला में अपन ने कहा था कि अरावली को अध्ययन के आधार पर हम तीन भागों में बांटते हैं, जिसमें से एक तो थी हमारी उत्तरी अरावली, एक थी हमारी मध्य अरावली और एक थी हमारी दक्षिणी अरावली। फिर हमने कहा था कि दक्षिणी अरावली जो है उसका विस्तार आबू या सिरोही से लेके हम कह सकते हैं अजमेर तक है। मध्य जो अरावली है इसका विस्तार लगभग अजमेर से लेके जयपुर तक है और जो उत्तरी अरावली है इसका विस्तार जयपुर से लेके खेतड़ी तक है। अब आज अपन बात करेंगे मध्य अरावली। सबसे पहले तो मैं यदि बात करूं तो ये जो मध्य अरावली है, इस मध्य अरावली में वर्तमान परिप्रेक्ष्य में कौन कौन जिले शामिल है। तो सबसे पहले बात करूं मैं इसके विस्तार, किसकी बात कर रहा हूं बच्चों, विस्तार। विस्तार मतलब इसमें कहाँ कहाँ तक ये फैली हुई है। तो बच्चों मध्य अरावली की बात करता हूं मैं, तो ये हमारे अजमेर, ये हमारे अजमेर, अजमेर के साथ आपको पता है नया जिला बना है ब्यावर। नया कौन सा बना है बच्चों, ब्यावर। साथ ही यदि बात करूं मैं तो इसमें जो हमारा राजसमंद है, इसमें जो हमारा राजसमंद है उसका केवल उत्तरी भाग आता है। कौन सा भाग आता है बच्चों, उत्तरी भाग। और यदि बात करूं मैं इसके अलावा तो इसके अंदर जो है वो जयपुर ग्रामीण, जयपुर ग्रामीण आदि का जो विस्तार है ये मुख्यतः पाया जाता है। इसका मतलब यदि बात करूं मैं तो ये जो भाग है, ये भाग अजमेर, ब्यावर, राजसमंद का उत्तरी भाग और जयपुर ग्रामीण का कुछ भाग इसमें शामिल होता है। देखो बच्चों, यदि बात करूं मैं उत्तरी अरावली की औसत ऊंचाई, यदि बात करूं बच्चों मैं ये जो मध्य अरावली है, सॉरी, यदि बात करूं मैं मध्य जो अरावली है, इस मध्य अरावली की औसत ऊंचाई, तो बच्चों मध्य अरावली की जो औसत ऊंचाई है वो है 700 मीटर। कितने मीटर है बच्चों, 700 मीटर। ध्यान रखना, मध्य अरावली की जो औसत ऊंचाई है वो कितना है बच्चों, 700 मीटर। अब यदि बात करूं मैं कि इस मध्य अरावली का निर्माण कैसे हुआ है, चट्टानें कौन कौन सी पाई जाती है, तो बच्चों यहाँ पर संगमरमर, क्वार्ट्जाइट व ग्रेनाइट। तो यदि बात करूं मैं चट्टानों की, किसकी बात कर रहा हूं बच्चों, चट्टानों की। तो ये जो मध्य अरावली है इसमें एक तो हमें मिलता है संगमरमर, संगमरमर, ये चट्टान है एक। एक मिलता है हमें क्वार्टजाइट, एक मिलता है बच्चों इसमें ग्रेनाइट, ग्रेनाइट। ये मुख्यतः क्या मिलते हैं इसमें? चट्टाने। कौन से भाग में? मध्य अरावली में। अब यदि बात करूं बच्चों में, जो हमारी मध्य अरावली है, इस मध्य अरावली में जो अजमेर से लेके मध्य अरावली में अजमेर से नागौर तक, अजमेर से नागौर तक जो पहाड़ियां फैली हुई हैं, मध्य अरावली में अजमेर से नागौर तक जो पहाड़ियां पाई जाती हैं, जो पहाड़ियां पाई जाती हैं, पाई जाती हैं, उन्हें हम, उन्हें मेरवाड़ा, उन्हें मेरवाड़ा की पहाड़ियां कहते हैं। उन्हें हम मेरवाड़ा की पहाड़ियां कहते हैं। ये ध्यान रखना बच्चों। आपसे पूछेंगे मेरवाड़ा की पहाड़ियां कौन सी अरावली का भाग है, तो क्या बोलोगे बच्चों? मध्य अरावली का, ध्यान रखना। और ये जो मेरवाड़ की पहाड़ियां हैं बच्चों, मेरवाड़ा की पहाड़ियां, ये मेवाड़ को मारवाड़ से क्या करती है? अलग करती है। इंपॉर्टेंट बात है, किसको अलग करती है? मेवाड़ को मारवाड़ से। अब यदि बच्चों बात करूं मैं कि जो मध्य अरावली है, इस मध्य अरावली की चोटियां, मध्य अरावली की चोटियां, देखो बच्चों, यदि मैं मध्य अरावली की बात करता हूं तो बच्चों जो मध्य अरावली है इसमें हमें एक चोटी मिलती है मुख्यतः, उसका नाम है बच्चों गोरमजी। क्या मिलती है बच्चों? गोरमजी। क्या मिलती है बच्चों? गोरमजी। और गोरमजी चोटी जो है, यदि मैं इसके जिले की बात करूं बच्चों, तो ये पाली और राजसमंद जिले के बीच पाई जाती है। ये जो चोटी है ये पाली और राजसमंद, क्योंकि नए जिले बन चुके आपको बताएं, तो पाली और राजसमंद जिलों के बीच में पाई जाती है। और इस चोटी की जो ऊंचाई है बच्चों वो है 933 मीटर, 933 मीटर। हो सकता है कहीं आपको 934 मिल जाए, कोई खास बात नहीं है, एक ही बात है। और ध्यान रखना, ये जो मोरमजी है इसका सबसे इंपॉर्टेंट भाग यह है मध्य अरावली की। कौन से अरावली की? मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी है, सबसे ऊंची चोटी है। ध्यान रखना बच्चों, आपको गोरमजी या मोरमजी मिलेगी। ध्यान रखना, गोरमजी या मोरमजी, जो कि पाली व राजसमंद के बीच में पाई जाती है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? 933 मीटर। और ध्यान रखना बच्चों, यह है मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी है। अब आप सभी कमेंट में आंसर दोगे, उत्तरी अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कमेंट में आप सबके आंसर आने चाहिए, उत्तरी अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। अब बच्चों बात करते हैं नंबर दो। नंबर दो आते हैं बच्चों इसमें तारागढ़। कौन से आते हैं बच्चों? तारागढ़। और तारागढ़ चोटी जो है बच्चों, ये है अजमेर में। कहाँ पर है बच्चों? अजमेर में। और ध्यान रखना, तारागढ़ चोटी जो है बच्चों, इसकी जो ऊंचाई है वो है लगभग आठ सौ तिहत्तर मीटर। कितनी है? आठ सौ तिहत्तर मीटर। यदि आठ सौ तिहत्तर ऑप्शन में नहीं हो तो आपको मिलेगा 870 मीटर। कितना मिलेगा? 870 मीटर। ध्यान रखना बच्चों, दोनों कभी एक साथ नहीं आएंगे, विरोधाभास वाली बातें हैं। एनसीईआरटी में 870 लिखा है और कुछ बुक्सों में आठ सौ तिहत्तर लिखा है, तो बात एक ही है। और ये जो चोटी है ये हमारी, हम कह सकते हैं, मध्य अरावली की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। ये क्या है बच्चों? मध्य अरावली की, मध्य अरावली की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। मध्य अरावली की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। बच्चों विशेष तौर पे ध्यान रखना, ये जो तारागढ़ है ये तारागढ़ अजमेर के अंदर है और इसकी जो ऊंचाई है वो है आठ सौ तिहत्तर या आठ सौ सत्तर मीटर। और ध्यान रखना, ये मध्य अरावली की दूसरी सबसे ऊंची क्या है? चोटी बच्चों। एक बात और ध्यान रखना बच्चों, एक चोटी मैं आपको लिखवा देता हूं। एक है नाग पहाड़। एक कौन से बच्चों? नाग पहाड़। और जो नाग पहाड़ चोटी है, ये नाग पहाड़ चोटी पड़ती है बच्चों अजमेर में। कहाँ पड़ती है? अजमेर में। और इसकी जो ऊंचाई है वो है लगभग सात सौ पचानवे मीटर। कितनी है? सात सौ पचानवे मीटर। ध्यान रखना बच्चों, ये जो चोटी है नाग पहाड़, इसको हम मध्य अरावली की तीसरी सबसे ऊंची चोटी भी कह सकते हैं। लेकिन विशेष तौर पे जो क्वेश्चन बनेगा वो सवाल दो ही बनते हैं। मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गोरमजी। ध्यान रखना बच्चों, गोरमजी नहीं मिले तो आपको मोरमजी मिलेगा। क्या मिलेगा बच्चों? मोरमजी। लिख लेना कॉपी के अंदर, यदि गोरमजी नहीं मिले तो आपको मिलेगा मोरमजी या मायमजी। और इसकी ऊंचाई कितनी है? 933 या आपको 934 मीटर मिल सकता है, है ना, कोई खास बात नहीं है। सवाल पूछेंगे मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो क्या बोलोगे? गोरमजी या मायमजी। और ऊंचाई कितनी है? 933 या 934 मीटर। और ध्यान रखना, ये जो चोटी है बच्चों, ये मध्य अरावली की सबसे ऊंची क्या है? चोटी। उसके बाद हम बात करें बच्चों तो तारागढ़ जो है, ये मध्य अरावली जो है, इसकी दूसरी सबसे ऊंची क्या है बच्चों? चोटी। और यदि हम बात करें नाग पहाड़ अजमेर, तो इसकी ऊंचाई है सात सौ पचानवे मीटर। अब देखो बच्चों, एक विशेष बात ध्यान रखना, नोट डाल के लिख लेना, ये पेपर आरपीएससी सेकंड ग्रेड में आ चुका है, एक बार क्वेश्चन जो लिखा रहा हूं आपको। एक सवाल पूछते हैं बच्चों, घूघरा घाटी। एक सवाल पूछते हैं बच्चों, घूघरा घाटी, घूघरा घाटी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखना बच्चों। घूघरा एक घाटी का नाम है, घाटी कह सकते हैं एक क्षेत्र होता है। तो घूघरा जो घाटी है बच्चों, ये पड़ता है अजमेर में। कहाँ पड़ता है? अजमेर में। अब आपको होगा साहब अजमेर में है तो क्या करें, सवाल कैसे पूछेंगे? आपको पता होगा जिस भी राजस्थान के अंदर सबसे बड़ी जो निकाय है जो भर्ती कंडक्ट करवाती है, उसका नाम है आरपीएससी। क्या नाम है? RPSC, Rajasthan public service commission. इस आरपीएससी का मुख्यालय इसमें क्या है बच्चों? आरपीएससी का मुख्यालय। तो ध्यान रखना, आरपीएससी का जहाँ ऑफिस है वो ऑफिस कहाँ पे है? घूघरा घाटी। और घूघरा घाटी कहाँ पड़ती है बच्चों? अजमेर में। सवाल पूछेंगे आरपीएससी का कार्यालय किस अरावली का भाग है, तो क्या बोलोगे बच्चों? मध्य अरावली। और कौन सी घाटी है, तो क्या बोलोगे बच्चों? घूघरा घाटी। विशेष तौर पे आपको ये बात ध्यान में रखनी है। अब यदि बात करूं बच्चों में, तो मध्य जो अरावली है, ये जो मध्य अरावली है, कौन सी अरावली बच्चों? मध्य अरावली। ये जो हमारी मध्य अरावली है, इस मध्य अरावली में बहुत से दर्रे पाए जाते हैं। मध्य अरावली में दर्रे सर्वाधिक हैं। दर्रे क्या है बच्चों? सर्वाधिक, सर्वाधिक दर्रे हैं। अब आपको वो सब दर्रे क्या होते हैं, दर्रे क्या होते हैं, तो बच्चों ध्यान रखना, यदि मैं दर्रों की बात करूं तो देखो बच्चों, मैं यहाँ कॉपी में हेडिंग डाल के लिख देता हूँ कि दर्रे क्या होते हैं। इन्हें हम या तो दर्रा कहते हैं, क्या बोलते हैं बच्चों? या तो हम इन्हें बोलते हैं दर्रा, या इन्हें हम बोलते हैं बच्चों घाट, घाट मतलब सकरा क्षेत्र, या इन्हें हम बोलते हैं बच्चों नाल। ठीक है, तीनों एक ही बात है, दर्रा पूछे, घाट पूछे, नाल पूछे, बात एक ही है। अब बच्चों ये होते क्या है, ध्यान रखना। तो जैसे मैं आपको समझाना चाहूँ बच्चों, तो जैसे ये कोई पहाड़ी क्षेत्र है, ये कोई क्या है, पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है, और ये भी कोई पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है, जैसे ये दो पर्वतीय क्षेत्र है। अब यहाँ कोई स्थान है ए मान लो, और यहाँ कोई स्थान है बी। अब आपको पता है कि जो सामान्य रूट होगा वो इस प्रकार से होगा जाने का, जो काफ़ी लंबा पड़ता है। भाई आपको पता है जो मोटर वाहन वगैरह होते हैं वो सामान्यतः सिंपल जो सड़क होती है उस पर होके जाते हैं, ताकि कोई दुर्घटना की संभावना नहीं हो। लेकिन हम कह सकते हैं छोटे ट्रैफिक के लिए जल्दी पहुंचने के लिए यदि मैं इस प्रकार से आपस में आवागमन चालू कर दूं, सीधा आवागमन बिल्कुल, तो इसे हम बोलते हैं दर्रा। क्या बोलते हैं बच्चों? दर्रा। समझाना चाहूँ आपको तो दो पर्वतों के बीच या दो पहाड़ों के बीच धरातल का वह भाग जो कि तंग रास्ते से होकर गुजरता है या सकरा रास्ता होता है, उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? दर्रा। तो मैं यहाँ परिभाषा लिख देता हूं बच्चों, दो पर्वतों के बीच, दो पर्वतों के बीच, पर्वत या पहाड़ हो सकते हैं, के बीच जो धरातलीय भाग होता है, दो पर्वतों के बीच जो धरातलीय भाग होता है, धरातलीय संकीर्ण मतलब होता है सकड़ा, सकड़ा भाग जो आवागमन, जो आवागमन के लिए उपयोग होता है, आवागमन के लिए उपयोग होता है, उसे दर्रा कहते हैं। <clears throat> क्या बोलते हैं बच्चों? दर्रा। सिंपल सी बात ध्यान रखना, दो पहाड़ों के बीच यदि हमें कहीं जाना है तो उस कंडीशन में जाने वाला जो रास्ता होता है उसे हम बोलते हैं दर्रा। अब देखो बच्चों, मध्य अरावली के प्रमुख दर्रे, <clears throat> हम क्या पढ़ेंगे? मध्य अरावली के प्रमुख दर्रे। तो मैं यहाँ कॉपी में हेडिंग डाल देता हूँ बच्चों, ये जो मध्य अरावली है, <clears throat> काफी बार सवाल बन जाते हैं दर्रों से। मध्य अरावली के प्रमुख दर्रे या दर्रा हम कह सकते हैं। देखो बच्चों, यदि बात करूं मैं कि मध्य अरावली में कौन-कौन से दर्रे हैं, तो बच्चों ध्यान रखना, तो सबसे पहला दर्रा आता है बच्चों मध्य अरावली में, उसका नाम है कच्छ वाली दर्रा। क्या नाम बच्चों? कच्छ वाली दर्रा। और पहले ये दर्रा अजमेर में था, अब आ गया ब्यावर में। कहाँ पे आ गया बच्चों? ब्यावर में। कच्छ वाला दर्रा कहाँ पड़ता है बच्चों? ब्यावर में। उसके बाद हम बात करें बच्चों तो एक आता है पीपली दर्रा। ये कौन सा आता है बच्चों? पीपली दर्रा। पीपली दर्रा जो है बच्चों, यह यदि हम बात करें, यह आता है बच्चों ब्यावर में। कहाँ आता है बच्चों? ब्यावर में। ठीक है बच्चों, सिंपल सिंपल फैक्ट है जो आपको ध्यान रखना है, बाकी इनसे कोई ज़्यादा सवाल खास बनते नहीं है, लेकिन कभी कभार सवाल बन जाते हैं तो आपको विशेष तौर पे ये बातें ध्यान में रखनी है। उसके बाद हम बात करें बच्चों, <clears throat> एक दर्रा आता है बर दर्रा। एक कौन सा आता है बच्चों? मैं यहाँ लिख देता हूं बच्चों, नंबर तीन पे आता है बर दर्रा। बर दर्रा बच्चों ये पड़ता है ब्यावर में। कहाँ पड़ता है बच्चों? ब्यावर में। बर दर्रा कहाँ पड़ता है बच्चों? ब्यावर में। एक यदि हम बात करें, एक आता है पखेरिया दर्रा। एक आता है बच्चों पखेरिया दर्रा, ये भी कहाँ पड़ता है बच्चों? ब्यावर में। ध्यान रखना बच्चों, यदि हम बात करें और दर्रों की, तो एक दर्रा आता है बच्चों सुराघाट दर्रा। एक कौन सा आता है बच्चों? सुराघाट दर्रा।
सुराघाट दर्रा। बच्चों ये भी कहाँ पे है? ब्यावर में। ठीक है बच्चों, और यदि हम बात करूं तो <clears throat> एक दर्रा आता है दिवेर दर्रा, एक आता है बच्चों दिवेर दर्रा। और दिवेर आपको पता है ये पड़ता है राजसमंद में। कहाँ पड़ता है बच्चों? राजसमंद में। उसके बाद बात करूं मैं सातवें नंबर का दर्रा जो आता है बच्चों, ये आता है गोरम घाट दर्रा। गोरम घाट दर्रा। बच्चों गोरम घाट दर्रा जो है ये भी पड़ता है राजसमंद में। कहाँ पड़ता है बच्चों? राजसमंद में। यदि बात करूं मैं <clears throat> आठवें नंबर पे, तो ये आता है बच्चों कामली घाट दर्रा या कमली घाट दर्रा। इसे बोलते हैं बच्चों कामली घाट दर्रा। बच्चों ये भी कहाँ पड़ता है? राजसमंद में। ये भी कहाँ पड़ता है बच्चों? राजसमंद में। विशेष तौर पर आपको ये प्रमुख दर्रे जो है वो ध्यान में रखने हैं बच्चों। <coughs> एक बात और बच्चों, एक दर्रा ध्यान रखना, एक आता है बच्चों देसुरी की नाल, देसुरी की नाल। और बच्चों देसुरी की नाल दर्रा जो है ये पड़ता है पाली। कहाँ पड़ता है बच्चों? पाली। ये पाली को राजसमंद से जोड़ता है, ध्यान रखना बच्चों। और एक हम बात कर लें, चलो इतने ही काफी हैं। विशेष तौर पे एक तो आपको ये ध्यान रखना है, ये एक ये ध्यान रखना है और एक ये, बाकी दर्रों को आप छोड़ सकते हो। एक ये ध्यान रखना पखेरिया, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट दर्रे हैं जिनसे पेपर में काफी बार सवाल पूछा जाता है। अब देखो बच्चों, अपन ने पढ़ ली मध्य अरावली, अब पढ़ेंगे अपन नंबर तीन पे हमारी, जिसे बोलते हैं दक्षिणी अरावली। क्या बोलते हैं बच्चों? दक्षिणी अरावली। हमने उत्तरी अरावली पढ़ ली, मध्य अरावली पढ़ ली, अब पढ़ेंगे दक्षिणी अरावली। अब देखो बच्चों, दक्षिणी अरावली की बात करूं मैं तो दक्षिणी अरावली जो है, सबसे पहले बात करूं इसका विस्तार। क्या बात करता हूं बच्चों? विस्तार, कि ये कहां से कहां तक फैली हुई है। तो आपको पता है दक्षिण में आबू से स्टार्ट होती है। आबू मतलब हम कह सकते हैं सिरोही वाला भाग। आबू मतलब भाग कौन सा बच्चों? सिरोही का। वहां से लेके और ये जो है वो हमारे राजसमंद के अंदर फैली हुई है। ये हमारे कहाँ फैली हुई है बच्चों? राजसमंद में। उसके बाद हम बात करें बच्चों, ये फैली हुई है उदयपुर में। कहाँ फैली हुई बच्चों? उदयपुर में। उसके बाद हम बात करें बच्चों तो ये जो पर्वतमाला है ये सलुम्बर में फैली हुई है। कहाँ फैली हुई है? सलुम्बर। उसके बाद हम बात करें बच्चों तो ये चित्तौड़ में फैली हुई है। कहाँ फैली हुई बच्चों? चित्तौड़गढ़ के अंदर फैली हुई है। उसके बाद बात करें बच्चों तो इसमें कुछ हिस्सा आता है प्रतापगढ़ का।
प्रतापगढ़ का। उसके बाद इसमें कुछ हिस्सा आता है बच्चों बांसवाड़ा का, बांसवाड़ा का। कुछ आता है बच्चों डूंगरपुर का, कुछ आता है बच्चों पाली का। तो इस प्रकार से ये जो हमारी दक्षिणी अरावली है उसका विस्तार पाया जाता है। इसमें एक हिस्सा और ध्यान रखना बच्चों भीलवाड़ा का। किसका आता है बच्चों? भीलवाड़ा का। तो मुख्यतः जो हमारी अरावली है वो इन दक्षिणी अरावली जो है वो इन जिलों में पाई जाती है, जिसमें आबू, सिरोही वाला भाग, राजसमंद, उदयपुर, सलूम्बर, चित्तौड़, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, पाली और भीलवाड़ा, इन जिलों में मुख्यतः जो है इस अरावली का भाग पाया जाता है। अब बात करते हैं बच्चों इसकी औसत ऊंचाई। तो जो हमारी दक्षिणी अरावली है, इस दक्षिणी अरावली के बच्चों मैं बात करता हूं औसत ऊंचाई। ध्यान रखना बच्चों, ऊंचाई नहीं, एवरेज ऊंचाई है। एवरेज ऊंचाई क्या होती है? तो यदि हम दक्षिणी अरावली में जितने भी पहाड़ियां हैं, उन पहाड़ियों पर चोटियां हैं, उन चोटियों की ऊंचाई में टोटल चोटियों की ऊंचाई का भाग लगा दी जितनी है, तो वो क्या निकल के आ जाती है? औसत। तो आपको पता है दक्षिणी अरावली का भाग काफी ऊंचा है और यहाँ पर ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। इस कारण इसकी औसत ऊंचाई सर्वाधिक है। कितनी है बच्चों? एक हजार मीटर। कितने है बच्चों? एक हजार मीटर। अब देखो बच्चों, अभी आपने जस्ट पीछे पढ़ा है, अब आप कमेंट पे आंसर दोगे मध्य अरावली की औसत ऊंचाई कितनी है। अब देखो बच्चों, बात करूं मैं तो ये जो क्षेत्र है दक्षिणी अरावली, इस दक्षिणी अरावली के अंदर मुख्यतः ग्रेनाइट, कौन से चट्टान है बच्चों? ग्रेनाइट चट्टान पाई जाती है। ग्रेनाइट चट्टान पाई जाती है। चट्टान कौन से बच्चों? ग्रेनाइट। विशेष तौर पे ध्यान रखना बच्चों, इसमें मुख्यतः चट्टानें कौन सी मिलती है? ग्रेनाइट। अब देखो बच्चों, यदि हम बात करें तो दक्षिणी जो अरावली है इसके अंदर क्या क्या विशेषता है बच्चों, तो देखो हम बात करते हैं दक्षिणी अरावली की प्रमुख चोटियां। दक्षिणी अरावली की प्रमुख चोटियां, इस भाग में कौन कौन सी चोटियां पाई जाती हैं। और देखो बच्चों, यदि हम चोटियों की बात करें तो एक और तो मैं यहाँ लिखूंगा चोटी, एक और मैं लिखूंगा जिला जहां भी वो चोटी स्थित है, एक और बात करूंगा बच्चों मैं उसकी ऊंचाई की, कितनी ऊंचाई है। अब देखो बच्चों, यदि बात करूं मैं तो इसमें सबसे पहली जो चोटी आती है बच्चों वो आती है गुरु शिखर। कौन सी आती है बच्चों? गुरु शिखर। गुरु शिखर।
और गुरु शिखर जो है, ये चोटी आप सभी को पता है पड़ती है सिरोही में। कहाँ पड़ती है बच्चों? सिरोही के अंदर। और इसकी ऊंचाई कितनी है बच्चों? तो ध्यान रखना, इसकी ऊंचाई है 1722 मीटर, 1722 मीटर, या पेपर में आता है 1727 मीटर। कितने आता है? 1727 मीटर। अब देखो बच्चों, मैं आपको यहाँ एक डाउट क्लियर कर देता हूँ। आप कहोगे सर कि 1722 भी है, 27 भी है, ये दोनों कैसे हैं? तो बच्चों ध्यान रखना कि जो गुरु शिखर जो चोटी है उसकी ऊंचाई रियल में कितनी है? 1722 मीटर। और 1722 आपको नहीं मिलेगा तो ये मिलेगा बच्चों 5650 फीट, क्योंकि जब आप इसको फिट में चेंज करोगे कितना आ जाएगा? 5650 फीट। एक बार मुझे याद है बीएसटीसी के एग्जाम में चोटी की ऊंचाई मीटर में नहीं पूछकर किसमें पूछ ली? फिट में। इसका ध्यान रखना, इसकी जो ऊंचाई है वो 5650 फीट भी सही है, 1722 मीटर भी सही है। अब देखो बच्चों, समझना आराम से, ये 5 मीटर का अंतर क्यों है? तो मैं यहाँ आपको एक हल्का सा डायग्राम बना देता हूँ और आपको ध्यान रखना है कि यहाँ जो है, यहाँ क्या है बच्चों, एक ऋषि का आश्रम है और वो जो ऋषि है उस ऋषि का नाम है दत्तात्रेय ऋषि। क्या नाम है बच्चों? दत्तात्रेय ऋषि। दत्तात्रेय ऋषि है, इसका एक मंदिर है। क्या है बच्चों? मंदिर है। अब सुनना आराम से, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं आपको। बच्चों देखो, ये हमारा आबू पर्वत खंड है। इस आबू पर्वत खंड पे ये हमारी चोटी है, उस चोटी का नाम क्या है? गुरु शिखर। चोटी का नाम क्या है बच्चों? गुरु शिखर। अब ये चोटी जो गुरु शिखर है कि यहां से यहां तक टोटल ये ऊंचाई कितनी है, ये पिक पॉइंट तक, ये है 1722 मीटर। कितनी है बच्चों? 1722 मीटर। लेकिन आपको बताएं, अब आसपास जब कहीं देखते हैं तो हमें पहाड़ों की चोटियों के ऊपर कुछ मंदिर बने दिखाई देते हैं। अब ये जो मंदिर है दत्तात्रेय ऋषि का, ये मंदिर इस चोटी पे बना है, इस प्रकार से, इस प्रकार से बना है चोटी के ऊपर, ध्यान रखना ये बात। अब चूंकि चोटी तो कितनी है 1722 मीटर, लेकिन ये जो मंदिर है ये चोटी के ऊपर है और इसकी हाइट है 5 मीटर। कितनी हाइट है बच्चों? 5 मीटर। इसका मतलब यहां मैं यदि बात करूं तो मुझे चोटी तो ये दिखाई देगी, ऊंचाई तो ये दिखाई देगी मुझे। इसका 1722 तो यहां तक हो गया और 5 ही तो कितने हो गए 1727। इस कारण बच्चों मैंने लिखा है 1722 भी और 1727। चोटी की ऊंचाई पूछे 1722 मीटर, ध्यान रखना बच्चों। और 1722 ऑप्शन में नहीं हो तो करोगे 1727 मीटर, ध्यान रखना बच्चों, क्या करोगे 1727 मीटर। विशेष तौर पे ये बात ध्यान रखनी है आपको। और ये जो मंदिर है कौन सा? दत्तात्रेय नामक ऋषि का। इस मंदिर में यहाँ पर जो है संयुक्त रूप से हम बात करें तो इसमें एक तो हिंदुओं के प्रसिद्ध देवता ब्रह्मा जी, ब्रह्मा, साथ में विष्णु, साथ में विष्णु और साथ में बात करें महेश, इन तीनों की संयुक्त मूर्तियाँ हैं। इन तीनों क्या लगी क्या लगी हुई है बच्चों? संयुक्त मूर्तियाँ, संयुक्त मूर्तियाँ लगी हैं। इन तीनों क्या लगे बच्चों? संयुक्त मूर्तियाँ। इस कारण मैं बात करूँ तो इसकी ऊंचाई कितनी हो जाती है बच्चों? सत्रह सौ बाईस सत्ताईस मीटर। तो विशेष तौर पे आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछे दत्तात्रेय नामक ऋषि का मंदिर कहाँ है, तो क्या बोलोगे बच्चों? सिरोही के अंदर आबू पर्वत खंड पे, और चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। इसका मतलब सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। अब इसमें एक बात ध्यान रखना बच्चों, ये जो गुरु शिखर है ये राजस्थान की, राजस्थान की, या यदि बात करूँ मैं दक्षिणी अरावली की, राजस्थान बोले या फिर दक्षिणी अरावली बोले, की सबसे ऊँची चोटी है। ध्यान रखना बच्चों, राजस्थान बोले चाहे आपसे दक्षिणी अरावली बोले, सबसे ऊँची चोटी पूछे तो क्या बोलोगे बच्चों? गुरु शिखर। एक बात और ध्यान रखना बच्चों, ये जो गुरु शिखर है इसके बारे में काफी विद्वानों ने कुछ मत दिए हैं। अब मत क्या क्या दिए बच्चों? देखो यदि बात करूँ मैं तो अपने यहाँ एक प्रसिद्ध व्यक्ति थे जिसका नाम है कर्नल जेम्स टॉड। क्या नाम था बच्चों? कर्नल जेम्स टॉड, जिसे हम इतिहास के पितामह कहते हैं, घोड़े वाले बाबा कहते हैं। कर्नल जेम्स टॉड जो है उसने <clears throat> ये जो आबू पर्वत खंड है, उस आबू पर्वत खंड पे जो हमारी चोटी है गुरु शिखर, इस गुरु शिखर को हिंदू ओलंपस कहा है। क्या बोला है बच्चों? हिंदू ओलंपस। ध्यान रखना, कर्नल जेम्स टॉड ने जो गुरु शिखर है इसे बोला है हिंदू ओलंपस। क्या बोला है बच्चों? हिंदू ओलंपस। विशेष तौर पे आपके बात ध्यान में रखनी है। साथ ही इसे संतों का शिखर भी कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? संतों का शिखर, संतों का शिखर। क्योंकि आपने सुना होगा कि जो मुनि वशिष्ठ है वो आबू पर्वत खंड पे यज्ञ कर रहे थे, और जैसे यज्ञ कर रहे थे तो उनको कुछ राक्षसों ने परेशान किया। इस कारण उन्होंने जो हवन कुंड है उसमें आहुति दी, और आहुति देने के कारण जो है चार प्रमुख जातियाँ उत्पन्न की, प्रतिहार, परमार, चौहान और चालुक्य। इस कारण यहाँ बड़ी संख्या में कहा जाता है कि बहुत प्राचीन समय से जो संत हैं, जो हमारे सनातन धर्म के प्रमुख व्यक्ति होते हैं, जो मतावलंबी होते हैं, वो यहाँ बैठकर पूजा करते हैं। इस कारण इसे बोलते हैं संतों का शिखर। संतों क्या बोलते हैं बच्चों? शिखर। एक बात और, तो बच्चों ये विशेष बात ध्यान रखना, और यही आपको पता है क्या है यहाँ पे, इस चोटी के पास में राजस्थान की सबसे ऊंची झील, इसका नाम है, हम कह सकते हैं, अब आप मुझे कमेंट में आंसर दोगे वो झील कौन सी है, और ध्यान रखना झील है नक्की झील। कौन सी है बच्चों? नक्की झील। तो इस प्रकार से आपसे पूछे दक्षिणी अरावली या राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी, तो क्या बोलोगे बच्चों? गुरु शिखर। और ये कहाँ पड़ती है? सिरोही में। इसकी ऊंचाई कितनी है? सत्रह सौ बाईस सत्ताईस मीटर या छप्पन सौ पचास फीट। और पांच मीटर का गैप, जो गैप है वो क्यों पाया जाता है, तो मैंने आपको समझा दिया। अब देखो बच्चों एक बात, अब यहां से तो अपन ने क्या पढ़ लिया है? चोटी। अब अपन नेक्स्ट पेज में सारी चोटियों क्रम से लिखते हैं। तो मैं यहाँ एक बार दोबारा इंडेक्स बना देता हूँ ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। मुझे लगा कि उन सबके जो पॉइंट थे गुरु शिखर के वो एक साथ आपको बताने चाहिए थे, तो मैं यहाँ दोबारा लिख देता हूँ बच्चों। यहाँ तो हो जाएगी हमारी चोटी, यहाँ हो जाएगा हमारा जिला, और यह हो जाएगी उसकी ऊंचाई। ये क्या हो जाएगी? ऊंचाई। अब देखो बच्चों अपन क्रम से बात करते हैं। <clears throat> तो पहली जो चोटी आती है बच्चों उसका नाम क्या है? गुरु शिखर। ध्यान रखना बच्चों ये जो चोटियां हैं ये अवरोही क्रम में है, मतलब ज्यादा से कम ऊंचाई की ओर। और गुरु शिखर चोटी जो है बच्चों ये कहाँ पड़ती है? तो आप सभी को पता है ये पड़ती है सिरोही में। कहाँ पड़ती है बच्चों? सिरोही में। और सिरोही के अंदर जो है इसकी ऊंचाई की बात करें तो मैंने बताया आपको सत्रह सौ बाईस मीटर। ठीक है। नंबर दो पे जो चोटी आती है बच्चों उस चोटी का नाम है शेर। क्या नाम है? शेर। और शेर चोटी जो है ये बच्चों पड़ती है सिरोही में। कहाँ पड़ती है बच्चों? सिरोही में। ठीक है। इसकी यदि मैं ऊंचाई की बात करूं बच्चों तो इसकी ऊंचाई है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। कितनी है बच्चों? पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। मैं बात करूं बच्चों नेक्स्ट चोटी जो है उस चोटी का नाम है दिलवाड़ा, या हम कह सकते हैं देलवाड़ा। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ दिलवाड़ा या देलवाड़ा। तो ये जो चोटी है बच्चों दिलवाड़ा या देलवाड़ा, ये भी पड़ती है सिरोही में। कहाँ पड़ती है बच्चों? सिरोही में। ध्यान रखना इसकी यदि ऊंचाई की बात करूं मैं तो इसकी ऊंचाई है बच्चों चौदह सौ बयालीस मीटर। कितनी है बच्चों? चौदह सौ बयालीस मीटर। बच्चों आपको चोटियों की ऊंचाई और इनका सीक्वेंस याद रखना है, क्योंकि अरावली में से 99% सवाल किसके आते हैं? चोटियों के। अभी मैं आपको आगे ट्रिक बताऊंगा कि हम चोटियों किस प्रकार से याद कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अभी अपन लिख रहे हैं चोटियों को एक साथ। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट जो चोटी आती है उसका नाम है जरगा। क्या नाम है? जरगा। और जरगा जो चोटी है बच्चों ये पड़ती है उदयपुर में। कहाँ पड़ती है बच्चों? उदयपुर में। इसको स्टार लगा लेना, डायरेक्ट पूछेंगे जरगा चोटी कहाँ पर है तो क्या बोलोगे? उदयपुर में। और इसकी जो ऊंचाई है बच्चों वो है चौदह सौ इकतीस मीटर। कितनी है बच्चों? चौदह सौ इकतीस मीटर।
उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट चोटी आती है अचलगढ़। कौन सी आती है बच्चों? अचलगढ़। और अचलगढ़ जो चोटी है बच्चों, ये पड़ती है सिरोही में। कहाँ पड़ती है बच्चों? सिरोही में। और इसकी जो ऊंचाई है अचलगढ़ की, ये है बच्चों 1380 मीटर। कितनी है बच्चों? 1380 मीटर। कितने हैं बच्चों? 1380 मीटर। फिर हम बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट आती है कुंभलगढ़। कौन सी आती है बच्चों? कुंभलगढ़। ध्यान रखना बच्चों, नेक्स्ट चोटी आती है हमारी कुंभलगढ़। कुंभलगढ़। बच्चों ध्यान रखना, कुछ बुक्स में आपको हो सकता है आबू मिल जाए, लेकिन रियल में आबू ऐसी कोई चोटी है नहीं। आबू एक पठार है जिसकी ऊंचाई लगभग बारह सौ पचानवे मीटर है, लेकिन वो चोटी में काउंट अपन नहीं कर सकते, उसको पठार है वो। तो आपको ध्यान रखना है, अचलगढ़ के बाद जो है कुंभलगढ़ जो है वो चोटी आती है। और जो कुंभलगढ़ है बच्चों, ये पड़ती है राजसमंद में। कहाँ पड़ती है बच्चों? राजसमंद में। और राजसमंद में ये जो चोटी है कुंभलगढ़, इसकी ऊंचाई है 1224 मीटर। कितनी है बच्चों? 1224 मीटर। इसे इस तौर पे ध्यान रखना, ऊंचाई इसकी 1224 मीटर। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट जो चोटी आती है बच्चों, उसका नाम है गुरु से दे जरा आंचल कुंबा का रघु। अब नेक्स्ट बात ध्यान रखना बच्चों, नेक्स्ट जो चोटी आती है वो है रघुनाथगढ़। कौन सी आती है बच्चों? रघुनाथगढ़। जो इंपॉर्टेंट चोटियां हैं, चोटियां तो बहुत सारी हैं, लेकिन ध्यान रखना जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चोटियां हैं वही मैं आपको लिखाऊंगा, फालतू चोटियों में आपको मैं उलझाऊंगा नहीं। रघुनाथगढ़ कुछ बुक्स में हो सकता है आपको कुछ और मिल जाए बीच में, लेकिन ध्यान रखना इन्हीं को याद करना, सवाल बार बार यहीं से आते हैं। रघुनाथगढ़ चोटी जो है ये अपन पढ़ के आए जस्ट पीछे, बताओ कहाँ पड़ती है? रघुनाथगढ़ पड़ती है बच्चों, सॉरी बच्चों, रघुनाथगढ़ चोटी जो है ये पड़ती है बच्चों सीकर में। कहाँ पड़ती है बच्चों? सीकर में, ध्यान रखना। और जो ये जो चोटी है इसकी ऊंचाई अपन ने कितनी बताई थी? 1055 मीटर। कितनी बताई थी बच्चों? 1055 मीटर। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट जो चोटी आती है वो आती है ऋषिकेश। कौन सी आती है बच्चों? ऋषिकेश, ध्यान रखना बच्चों। और ऋषिकेश जो चोटी है इसकी बात करें तो बच्चों ये पड़ती है सिरोही में। कहाँ पड़ती है बच्चों? सिरोही में। और ये जो चोटी है ऋषिकेश, इसकी ऊंचाई की बात करूं मैं बच्चों तो ये पड़ती है 1017 मीटर। कितनी ऊंचाई है इसकी? 1017 मीटर। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों कमलनाथ। चोटी कौन सी है बच्चों? कमलनाथ। कमलनाथ चोटी जो है बच्चों ये पड़ती है उदयपुर में। कहाँ पड़ती है बच्चों? उदयपुर में। और ये जो चोटी है कमलनाथ, इसकी ऊंचाई है 1001 मीटर, 1001 मीटर।
उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों सुंडा पर्वत। कौन सा पर्वत है बच्चों? सुंडा, ये कह सकते हैं सुंडा पर्वत या सुंडा चोटी। और सुंडा आप सभी को पता है, पहले ये जालोर में थी और अब आ गई है भीनमाल में, भीनमाल में। और भीनमाल पड़ता है सांचौर जिले के अंदर बच्चों, ठीक है। और यदि हम बात करें तो इसकी ऊंचाई है नौ सौ इक्यानवे मीटर। कितने हैं बच्चों? नौ सौ इक्यानवे मीटर। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट जो चोटी आती है वो आती है सज्जनगढ़। कौन सी आती है बच्चों? सज्जनगढ़। और सज्जनगढ़ चोटी जो है बच्चों ये पड़ती है उदयपुर में। कहाँ पड़ती है बच्चों? उदयपुर में। और इस ये जो चोटी है सज्जनगढ़, इसकी ऊंचाई है बच्चों 938 मीटर। कितनी है बच्चों? 938 मीटर। कितनी है बच्चों? 938 मीटर। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट चोटी आती है बच्चों सायरा। कौन सी आती है बच्चों? सायरा। और सायरा चोटी जो है ये पड़ती है बच्चों उदयपुर में। कहाँ पड़ती है बच्चों? उदयपुर में। और सायरा चोटी जो है, यदि मैं इसकी ऊंचाई की बात करूं तो इसकी ऊंचाई है बच्चों 900 मीटर। कितने मीटर है? 900 मीटर। ध्यान रखना, ये मुख्य मुख्य चोटियां हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। बच्चों देखो, चोटियां तो बहुत सारी है, मैं आपको कोई 30-35 चोटियां लिखवा सकता हूं, लेकिन ज़्यादा चोटियां याद करने से कोई फ़ायदा नहीं है। पेपर में सवाल यदि सॉल्व होगा, 99% सवाल यहाँ से आता है और 1% सवाल कहीं से भी दे सकते हैं। वो हो सकता है अपने घर के पास वाली चोटी पूछ ले, तो उससे बेस्ट है आप इन चोटियों को याद कीजिए, यहाँ से आपका सवाल 101% मिल जाएंगे। देखो बच्चों, एक बार रिपीट करते हैं हम। राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर, जो कहाँ पड़ती है? सिरोही में। कितनी ऊंचाई है? 1722 या 1727 मीटर या 5650 फीट। ध्यान रखना, यह राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी है। अब आपसे पूछेंगे राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो क्या बोलोगे बच्चों? शेर। और शेर कहाँ पड़ता है? सिरोही में। ऊंचाई कितनी है? पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। राजस्थान की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दिलवाड़ा, जो बच्चों कहाँ पड़ती है? सिरोही में। कितनी ऊंचाई है? चौदह सौ बयालीस मीटर। नंबर चौथी है जरगा। जरगा कहाँ पड़ती है? उदयपुर में। कितनी ऊंचाई है? चौदह सौ इकतीस मीटर। बच्चों काफी बार सवाल पूछा है कि जरगा चोटी कहाँ पर स्थित है, तो क्या बोलोगे? उदयपुर में। फिर आता है नेक्स्ट अचलगढ़। अचलगढ़ पड़ती है बच्चों सिरोही में। ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ अस्सी मीटर। उसके बाद बात करते हैं बच्चों कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ चोटी ऊंचाई कुंभलगढ़ कहाँ पड़ती है? राजसमंद में। ऊंचाई कितनी है? बारह सौ चौबीस मीटर। फिर आती है रघुनाथगढ़, और ध्यान रखना रघुनाथगढ़ उत्तरी अरावली का सर्वोच्च क्या है? शिखर, जो कहाँ पड़ता है? सीकर में।
ऊंचाई कितनी है? एक हज़ार पचपन मीटर। फिर हम बात करते हैं बच्चों ऋषिकेश, और ऋषिकेश कहाँ पड़ती है? सिरोही में, और ऊंचाई कितनी है? एक हज़ार सत्रह मीटर। फिर हम बात करते हैं बच्चों कमलनाथ। ध्यान रखना बच्चों, डायरेक्ट पूछेंगे कमलनाथ चोटी किस जिले में है, तो क्या बोलोगे? उदयपुर में। ऊंचाई कितनी है? एक हज़ार एक मीटर। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों सुंडा पर्वत, और सुंडा पर्वत कहाँ पड़ता है? भीनमाल में। और भीनमाल ध्यान रखना तहसील है, जिला है सांचौर। ऊंचाई कितनी है? नौ सौ इक्यानवे मीटर। उसके बाद बात करते हैं बच्चों सज्जनगढ़। सज्जनगढ़ चोटी कहाँ पड़ती है? उदयपुर में। ये भी काफी बार पूछा गया सवाल है। और ध्यान रखना इसकी ऊंचाई कितनी है? नौ सौ अड़तीस मीटर। फिर आती है सायरा, कहाँ पड़ती है? उदयपुर में, और ऊंचाई कितनी है? नौ सौ मीटर। अब देखो बच्चों, मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, उसके माध्यम से आपको चोटियों की ऊंचाई याद करने की आवश्यकता नहीं है, बस सीक्वेंस ध्यान रखना। देखो बच्चों, गुरु से दे जरा आंचल, क्या बोलोगे? गुरु से दे जरा आंचल। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ शॉर्ट में, गुरु, आप ट्रिक बना लेना, गुरु से दे जरा आंचल, ठीक है, ये ट्रिक है। फिर नेक्स्ट है कुंभा, कुंभा का रघु, कुंभा का रघु, ऋषि का कमल, कुंभा का रघु, ऋषि का कमल। फिर सुंडा सज्जन, सुंडा सज्जन मोर खो, ठीक है, साली तारा डोरा, नाग ईसा नाग, भैरू बाबा बिलाली में रोज बैठ श्री जी की जय नहार जाओ। ये टोटल चोटियां हैं, लेकिन फिर मैं आपको एक बात समझा रहा हूँ, हमारा काम है बच्चों को पढ़ाना, हम टीचर हैं, आपको पेपर में इतनी चोटियां याद नहीं करनी है, आपको मोस्टली पाँच से छः चोटियां उत्तर से दक्षिण की ओर याद करनी है, जो कि ऊंचाई के घटते हुए क्रम में है। दोबारा देखो बच्चों, ये ट्रिक याद रखना, गुरु से दे जरा आंचल, कुंभा का रघु, ऋषि का कमल, बस इतने बार ध्यान रखना, ऋषि का कमल, बस यहाँ तक देख लेना, बाकी इनको भी आप स्किप कर सकते हो। मोस्ट तौर पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ चोटियां आप ध्यान रख लो। इससे क्या होगा, जैसे ही चोटियों का अवरोही क्रम पूछते हैं तो आपको वहां से मिल जाएगा। बच्चों दोबारा देखो, गुरु से दे जरा आंचल, गुरु का मतलब गुरु शिखर, से का मतलब शेर, दे का मतलब दिलवाड़ा या दिलवाड़ा, जरा का मतलब जरका, आंचल का मतलब अचलगढ़, कुंभा का मतलब कुंभलगढ़, रघु का मतलब रघुनाथगढ़, ऋषि का मतलब ऋषिकेश, कमल का मतलब कमलनाथ। सिंपल सी लाइन आपको ध्यान रखनी है, गुरु से दे जरा आंचल, कुंभा का रघु, ऋषि का कमल, बस इतना ध्यान रखना है। यदि आपको ये, ये ट्रिक याद है तो आप इसको घटते हुए क्रम में अरेंज कर सकते हैं और जिले याद रखने हैं। तो ये हमारी क्या हो चुकी है बच्चों, चोटियां।
अब चोटियों के बाद में हम बात करते हैं तो यहाँ से जो है कुछ और सवाल बनते हैं। कुछ और सवाल क्या क्या बनते हैं बच्चों देखो, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ दक्षिणी अरावली के प्रमुख दर्रे, दक्षिणी अरावली के प्रमुख दर्रे, प्रमुख दर्रे। बच्चों विशेष तौर पे ध्यान रखना दक्षिणी अरावली के प्रमुख दर्रे। अब मैं आपको एक एक दर्रा जो काम का है, जो सवाल पेपर में आ सकते हैं, उनके बारे में बता देता हूँ। सबसे पहला आता है बच्चों फुलवारी की नाल, ये काफी बार पेपर में आ चुका है। फुलवारी की नाल ये दर्रे का नाम है और ये जो दर्रा है बच्चों ये पड़ता है उदयपुर में। कहाँ पड़ता है बच्चों? उदयपुर में। देखो बच्चों वैसे तो ये उदयपुर के अंदर जो है कोटड़ा से और जो आपने सुना होगा मानसी वाकल नदियाँ, वहां से उसमें उद्गम होता है इस दर्रे से। लेकिन ज़्यादा आपको ध्यान नहीं रखना, सिंपल सी बात ध्यान रखना कि फुलवारी की नाल कहाँ पड़ता है? उदयपुर में, बस ज़्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों सेकंड नंबर दर्रा, यह आता है बच्चों केवड़ा की नाल। कौन सा बच्चों? केवड़ा की नाल, ये दर्रे का नाम है। केवड़ा की नाल दर्रा जो है बच्चों ये भी कहाँ पड़ता है? उदयपुर में। कहाँ पड़ता है बच्चों? उदयपुर में। नंबर तीन पे बात करते हैं हम। नंबर तीन पे आता है बच्चों देबारी दर्रा। कौन सा बच्चों? देबारी दर्रा। और आप मुझे कमेंट में आंसर दोगे देबारी समझौता किस किस के मध्य हुआ था और कब हुआ था। कमेंट में आंसर चाहिए, देबारी दर्रा किस किस के, सॉरी देबारी समझौता किस किस के मध्य हुआ और कब हुआ, ध्यान रखना। ये जो देबारी दर्रा है बच्चों ये भी कहाँ पड़ता है? उदयपुर में। कहाँ पड़ता है बच्चों? उदयपुर में। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों हाथी दर्रा। दर्रा कौन सा आता है बच्चों? हाथी दर्रा, हाथी दर्रा। और बच्चों हाथी दर्रा भी कहाँ पड़ता है? तो ध्यान रखना ये पड़ता है उदयपुर में। कहाँ पड़ता है बच्चों? उदयपुर में। उसके बाद मैं बात करूँ बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट आपने एक सुना होगा डेबर दर्रा, डेबर, डेबर झील भी है। और डेबर जो दर्रा है ये बच्चों पहले उदयपुर में था, अब पड़ता है सलूम्बर में। कहाँ पड़ता है बच्चों? सलूम्बर में, ध्यान रखना ये बात। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट आता है सोमेश्वर दर्रा। ये सोमेश्वर इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ चुका है, सोमेश्वर दर्रा। और सोमेश्वर दर्रा जो है बच्चों ये पड़ता है पाली में। कहाँ पड़ता है बच्चों? पाली में। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों, एक दर्रा जो मैं आपको लिखवा चुका हूँ उसका नाम है देसुरी की नाल। क्या नाम है बच्चों?
देसुरी की नाल। देसुरी की नाल दर्रा बच्चा ये पड़ता है पाली में, और ध्यान रखना ये पाली को राजसमंद से जोड़ता है। और ये जो है वो देसुरी नामक स्थान पाली से लेके चार भुजा एक जगह है राजसमंद में, उसके मध्य पाया जाता है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि देसुरी नाल का है पाली और राजसमंद, पाली और राजसमंद को आपस में जोड़ता है। ठीक है बच्चों, एक ध्यान रखना जिलवाड़ा की नाल। नेक्स्ट आता है हमारा जिलवाड़ा की नाल। नेक्स्ट कौन सा बच्चों? जिलवाड़ा की नाल। ये इसे मिलेगा पगल्या की नाल। लेकिन आपको ध्यान रखना है ये भी कहाँ पड़ता है बच्चों? राजसमंद में। ये कहाँ पड़ता है बच्चों? राजसमंद। इतनी बात आपको विशेष तौर पे ध्यान रखनी है बच्चों। ये सारे दर्रे वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं फिर कह रहा हूँ आपको और कोई दर्रे याद हो या नहीं हो, इनको आप विशेष तौर पे ध्यान रखना। फुलवारी की नाल, केवड़ा की नाल, देवारी, उसके अलावा सोमेश्वर, देसुरी और एक मैंने पढ़ाया था पीछे बरदर्रा, इनको विशेष तौर पे आपको याद करके जाने। <coughs> क्योंकि क्या है बच्चों, काफी बार ये सवाल यहाँ से बन जाते हैं और सवाल जैसे बनते हैं तो फिर अपन क्या करते हैं, उन सवालों को पढ़ते नहीं है। अब नहीं पढ़ते हैं तो फिर क्या पैदा हो जाती है, दिक्कत पैदा हो जाती है। इस कारण अपन को दिक्कत नहीं हो, इस कारण अपन ऑलरेडी पहले इनको पढ़ के चलेंगे। अब बच्चों जो अरावली वाला भाग है, इस अरावली वाले भाग में हम कुछ पहाड़ियों के बारे में बात कर लेते हैं और पहाड़ियों के साथ साथ यहाँ कुछ पठार है उनके बारे में बात भी कर लेते हैं। तो बच्चों नेक्स्ट जो हमारी हेडिंग होगी वो होगी अरावली के अंदर प्रमुख पठार। किसके होगी बच्चों? अरावली के प्रमुख पठार। तो मैं नेक्स्ट आपको जो है वो पढ़ाता हूँ और अपना हेडिंग डालेंगे अरावली के प्रमुख पठार। कॉपी में अपन हेडिंग डालते हैं अरावली पर्वतमाला के प्रमुख पठार। अरावली पर्वतमाला के प्रमुख पठार। ध्यान रखना बच्चों, स्टार लगा लो, इनमें से एक सवाल पेपर में सौ परसेंट आता है, हंड्रेड परसेंट सवाल आता है यहाँ से अरावली के प्रमुख पठारों में से। हंड्रेड वन परसेंट क्या आता है सवाल। अब देखो बच्चों, सबसे पहले पठार की बात करता हूं मैं। सबसे पहला जो पठार आता है बच्चों, यह आता है उड़िया का पठार। कौन सा पठार आता है बच्चों? उड़िया का पठार। सबसे पहला पठार कौन सा है बच्चों? उड़िया का पठार। अब देखो बच्चों, उड़िया का जो पठार है ये हमारे पड़ता है सिरोही के अंदर। सिरोही में जगह कौन सी है? आबू, आबू सिरोही के अंदर।
उड़िया नाम है इसका, उड़िया का पठार, और ये कहाँ पड़ता है? आबू सिरोही में। और ध्यान रखना बच्चों, ये जो टोटल पठार है, इसकी यदि मैं ऊंचाई की बात करूं, किसकी बात करूं? ऊंचाई की, तो बच्चों ऊंचाई जो है 1360 मीटर है। कितनी है? 1360 मीटर, ध्यान रखना। और ध्यान रखना बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट बात, यह है राजस्थान का, यह है राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है। ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछेंगे बच्चों राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है, तो क्या बोलोगे बच्चों? उड़िया का पठार। कौन सा है बच्चों? उड़िया का पठार। विशेष तौर पर आपको ये बात ध्यान में रखनी है। डायरेक्ट सवाल पूछेंगे उड़िया का पठार किस जिले में है, तो आप क्या बोलोगे? उड़िया का पठार कहाँ पड़ता है बच्चों? तो हम बात करेंगे आबू सिरोही के अंदर। ऊंचाई की बात करें तो तेरह साठ मीटर है। और ध्यान रखना बच्चों, इसी पठार में क्या है, तो इसी पठार के अंदर जो है गुरु शिखर पर्वत चोटी स्थित है। और दूसरी बात क्या है, ये राजस्थान का सबसे ऊंचा क्या है? पठार। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों नंबर दो पे। इसी बात करते हैं बच्चों नंबर दो पे। दो पे आता है आबू का पठार। कौन सा आता है बच्चों? आबू का पठार। देखो बच्चों, <coughs> आबू का जो पठार है बच्चों, ये आबू का पठार जो है ये लगभग 1200 मीटर ऊंचा है। कितना ऊंचा है बच्चों? 1200 मीटर। और आबू भी पता है कहाँ पड़ता है आपको? सिरोही में। कहाँ है आबू? सिरोही में, ध्यान रखना। और ये जो पठार है बच्चों, आबू का पठार, ये कितना ऊंचा है बच्चों? 1200 मीटर है, ध्यान रखना। और ये भी किस जिले में है? सिरोही में। ये ऊंचाई वगैरह आपको याद नहीं करनी है, ऊंचाई केवल एक ही याद करनी है, 1360 मीटर। कितनी याद करनी है? 1360 मीटर। बाकी आपको किसी पठार की कोई ऊंचाई याद नहीं करनी है। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट पठार है बच्चों, यह आता है भौराट का पठार। कौन सा आता है बच्चों? भौराट का पठार। भौराट का पठार। अब भौराट का पठार जो बच्चों, इसको वेरी इंपॉर्टेंट लगा लो, ये पेपर में सौ परसेंट आएगा, भौराट का पठार। अब देखो बच्चों, भौराट के पठार के बारे में क्या विशेषता है। देखो बच्चों, हमारे एक जिला है राजसमंद, जिले का नाम क्या है? राजसमंद। और राजसमंद जिले में एक जगह पड़ती है कुंभलगढ़। कौन से पड़ती है बच्चों? कुंभलगढ़। ये यहाँ से चालू होता है, इस प्रकार से पठार चालू है, फैला हुआ है। और फैलने के बाद बाद यहाँ पर एक जगह आती है बच्चों, और ये जगह जो है वो है बच्चों गोगुंदा। जो है कौन सी है? गोगुंदा। और गोगुंदा बच्चों कहाँ पड़ता है? तो ध्यान रखना, गोगुंदा पड़ता है बच्चों, आप सभी को पता है उदयपुर के अंदर। कहाँ पड़ता है बच्चों? उदयपुर में। तो ध्यान रखना, ये पठार दो जिलों के बीच पाया जाता है, कुंभलगढ़ से लेकर गोगुंदा उदयपुर के मध्य। ध्यान रखना, कुंभलगढ़ राजसमंद से लेके गोगुंदा उदयपुर तक फैला हुआ है, उदयपुर तक फैला हुआ है, फैला हुआ है। सिंपल सी बात ध्यान रखना बच्चों, भौराट का पठार कुंभलगढ़ स्थान जो कि राजसमंद में स्थित है वहाँ से लेके और गोगुंदा नामक स्थान जो कि उदयपुर में स्थित है यहाँ तक फैला हुआ है। ध्यान रखना बच्चों, ये जो पठार है भौराट का पठार, ये इसका सवाल क्या बनता है, भौराट का पठार स्थित है तो क्या बोलोगे, कुंभलगढ़ राजसमंद से लेकर गोगुंदा उदयपुर तक। और ये काफी बार पेपर में पूछा गया, ध्यान रखना बच्चों। <coughs> अब आपके बीच एक सवाल आएगा सर कि ये आप बार बार पठार पठार कर रहे हो, चलो भौराट तो समझ में आ गया, जगह का नाम है, आबू जगह का नाम है, उड़िया जगह का नाम है, पठार क्या होता है? तो बच्चों एक सेकंड मैं पानी पीता हूँ, उसके बाद आपको समझाता हूँ। देखो बच्चों, एक शब्द आता है पठार। बच्चों एक शब्द आता है पठार, शब्द क्या आता है, पठार। तो पठार का निर्माण कैसे होता है, क्या होते हैं आखिर पठार, तो आपको समझना है। देखो बच्चों, पठार का निर्माण कैसे होता है, तो आप समझो एक बार, ये हमारी पृथ्वी है, ये हमारी क्या है बच्चों, पृथ्वी है। इस पृथ्वी के अंदर आपको पता है तीन परतें पाई जाती हैं। एक तो है सियाल, एक तो कौन सी है, सियाल, एक है हमारी सीमा, एक हमारी कौन सी बच्चों, सीमा, और एक कौन से बच्चों, निफे, निफे। और पता है आपको तीन परतों के साथ ही आपको ये बात पता है कि पृथ्वी के अंदर जो है भूप्रपटी, मेंटल और कौर पाई जाती है। अब होता क्या है बच्चों, ये जो हमारी परत है मेंटल, सेकंड परत का नाम क्या होता है, मेंटल। इस मेंटल परत में यहाँ पर इस प्रकार से अर्ध पिघली अवस्था में, कह सकते हैं सेमी कंडक्टर अवस्था के अंदर, अर्ध पिघली अवस्था के अंदर क्या होता है बच्चों, यहाँ पर लावा होता है। क्या होता है, लावा।
अब हम कह सकते हैं कि यहाँ अर्ध पिघली अवस्था में चट्टानों के कुछ लिक्विड होता है और जैसे ये लिक्विड यहाँ से गैस के माध्यम से प्रेशराइज होता है तो ये इस प्रकार से जो है सेफ्टी वॉल्व के माध्यम से क्या आ जाता है धरातल पे। इसको बोलते हैं हम ज्वालामुखी उद्गार। जिसमें क्या बोलते हैं बच्चों? ज्वालामुखी का उद्गार, कि भाई ज्वालामुखी जो है वो फट चुका है, ज्वालामुखी आ चुके हैं। और जैसे ही ज्वालामुखी आता है तो आपको पता है उसके अंदर क्या होता है, नीचे मैग्मा होता है, ऊपर यहाँ पे लावा होता है। और जैसे यहाँ पे आके वो लिक्विड फॉर्म जमा हो जाती है, इसको लावा कहते हैं। और जमा होने के बाद में यहाँ पठार बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं बच्चों? पठार। तो सिंपल सी बात ध्यान रखना, पृथ्वी के भूगर्भ के अंदर जो मेंटल परत है उस मेंटल परत में चट्टानें अर्ध पिघली अवस्था में पाई जाती हैं। और जैसे ही चट्टानें अर्ध पिघली अवस्था में पाई जाती हैं तो अंदर गैसों के प्रेशर कारण वो अर्ध पिघली अवस्था में चट्टानें धरातल पे आती हैं। और जैसे धरातल पे आती हैं तो आने के बाद अंदर तो क्या होता है बच्चों? मैग्मा। ऊपर क्या हो जाता है? लावा। और जैसे ही लावा गर्म होकर यहाँ ठंडा होता है, ठंडा होने के बाद वो जम जाता है। और जम जाने के बाद क्या बनते हैं बच्चों? पठार का निर्माण होता है। सिंपल सी बात ध्यान रखना, एक ही ज्यादा कुछ रामायण जाना नहीं है। ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा, ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा, ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा पठारों का निर्माण होता है। ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा पठारों का निर्माण होता है। विशेष तौर पे बात आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों, जो हमारा नेक्स्ट पठार है उसका नाम है बच्चों मैसा का पठार। कौन सा पठार है? मैसा का पठार। बच्चों ये भी इंपॉर्टेंट है और ध्यान रखना बच्चों, मैसा का जो पठार है ये पड़ता है बच्चों चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पड़ता है बच्चों? चित्तौड़गढ़ में। उसके बाद हम नंबर पांच से बात करते हैं बच्चों, तो ये आता है लसाड़िया का पठार। नेक्स्ट आता है बच्चों लसाड़िया का पठार। इसको स्टार लगा लेना, इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी। तो लसाड़िया का जो पठार है बच्चों ये हमारे पड़ता है सलूम्बर के अंदर, सलूम्बर। और सलूम्बर जो है ये अब तो सलूम्बर है, पहले किसमें था ये? उदयपुर में। ध्यान रखना बच्चों, ये जो लसाड़िया का पठार है, अब एक बात समझो, ये सवाल क्या पूछते हैं, ये एक झील है, उस झील का नाम है जयसमंद झील। क्या नाम बच्चों? जयसमंद झील। और जयसमंद झील जो है बच्चों, ये आपको पता है पहले किसमें थी? उदयपुर में। अब किसमें आ गई? सलूम्बर में। और जो जयसमंद झील है इसका जो पूर्वी भाग है, देखो ये भाग कौन सा हो गया इसका? उत्तर वाला भाग। ये कौन सा हो गया? दक्षिण। ये कौन सा हो गया? पूर्वी भाग। और ये कौन सा हो गया? पश्चिमी। तो जयसमंद झील का जो ये वाला भाग है, ये वाला भाग है, इस जयसमंद झील के पूर्वी भाग के अंदर एक कटा फटा, कौन सा? कटा फटा, एक पठार पाया जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? लसाड़िया का पठार। अब सवाल क्या पूछेंगे? सवाल पूछेंगे जयसमंद झील के पूर्वी भाग में कौन सा पठार स्थित है? तो क्या बोलोगे? लसाड़िया का पठार। तो मैं लिखता हूं यहाँ जयसमंद झील के, जयसमंद झील, और झील कहाँ पड़ते हैं बच्चों? सलूम्बर के अंदर। जयसमंद झील के पूर्वी भाग में, जयसमंद झील के पूर्वी भाग में कटा फटा पठार पाया जाता है, पठार स्थित है। इसे हम लसाड़िया का पठार कहते हैं। इसे हम लसाड़िया का पठार कहते हैं। विशेष तौर पे ध्यान रखना बच्चों, इसका एक ही सवाल इंपॉर्टेंट है और वो सवाल क्या है? जयसमंद झील के पूर्वी भाग में जो पठार है उसे हम क्या बोलते हैं? लसाड़िया का पठार। नेक्स्ट हम बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट हमारा जो भी नंबर है पांच के बाद में सिक्स नंबर, नंबर छह पे आते हैं बच्चों। अब देखो बच्चों कुछ पहाड़ियां हैं, कुछ क्या है? पहाड़ियां। तो मैं लिख देता हूं गिरवा की पहाड़ियां, गिरवा की पहाड़ियां। नेक्स्ट है बच्चों गिरवा की पहाड़ियां। बच्चों ये गिरवा की पहाड़ियों का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लो, सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखने की बात। गिरवा की पहाड़ियां काफी बार पेपर में पूछा गया है और सौ परसेंट सवाल आएगा, ध्यान रखना गिरवा की पहाड़ियों से। और देखो बच्चों क्या होता है, ये हमारा एक शहर है और उस शहर का नाम है उदयपुर। क्या नाम है शहर का? उदयपुर। इस उदयपुर शहर के चारों ओर, इस उदयपुर शहर के चारों ओर इस प्रकार से तस्तरी नुमा आकृति में, कौन सी आकृति में? तस्तरी नुमा आकृति में पहाड़ियां पाई जाती हैं, जिसे हम बोलते हैं गिरवा की पहाड़ियां। तो ध्यान रखना बच्चों, गिरवा की पहाड़ियां क्या है? पहली बात तो सिंपल सी बात ध्यान रखना, उदयपुर, उदयपुर शहर के चारों ओर, उदयपुर शहर के चारों ओर तस्तरी नुमा, उदयपुर शहर के चारों ओर तस्तरी नुमा पहाड़ियों को, तस्तरी नुमा पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में, स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं बच्चों? गिरवा की पहाड़ियां।
गिरवा की पहाड़ियां कहते हैं, गिरवा की पहाड़ियां कहते हैं। बच्चों सवाल पूछेंगे गिरवा की पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं, तो क्या बोलोगे? गिरवा की पहाड़ियां बच्चों कहाँ पे हैं? उदयपुर में। और उदयपुर शहर के चारों ओर ये पहाड़ियां पाई जाती हैं, इस कारण इसे बोलते हैं आकृति कैसे इनकी? तस्तरीनुमा। इस कारण आपसे पूछेंगे तस्तरीनुमा पहाड़ियों को उदयपुर में किस नाम से जानते हैं, तो क्या बोलोगे बच्चों? गिरवा। क्या बोलोगे बच्चों? गिरवा। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं बच्चों गिरवा के बाद में, तो नेक्स्ट जो पहाड़ी आती है उस पहाड़ी का नाम है मगरा। नेक्स्ट आती है बच्चों मगरा। कौन सी आती है बच्चों? मगरा। देखो मगरा से क्या सवाल बन सकते हैं बच्चों, मगरा इंपॉर्टेंट है। क्या है मगरा? देखो सुनना आराम से। ये हमारा शहर है उदयपुर। शहर का नाम क्या है? उदयपुर। ये मान लो हमारा शहर है उदयपुर। इस उदयपुर शहर में आपको पता है ये वाला हिस्सा कौन सा है इसका? उत्तर वाला हिस्सा। ये वाला हिस्सा कौन सा है बच्चों इसका? दक्षिण वाला हिस्सा। ये हिस्सा कौन सा है बच्चों इसका? पूर्वी हिस्सा। और ये कौन सा है बच्चों? पश्चिमी हिस्सा। सुनना, उदयपुर में उत्तर वाला कौन सा है? मतलब उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। अब उदयपुर के अंदर ये जो भाग है, ये जो भाग है, तो बताओ ये वाला भाग कौन सा हो गया? तो ये वाला भाग जो है बच्चों, ये वाला भाग कौन सा हो गया? उत्तर पश्चिम। तो उदयपुर शहर के अंदर उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित जो पहाड़ी हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं बच्चों? मगरा की पहाड़ी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो क्या बोलोगे? उदयपुर जिले में, उदयपुर जिले के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित पहाड़ियों को मगरा की पहाड़ियां कहते हैं। मगरा की पहाड़ियां कहते हैं। बच्चों याद याद रखना, जो उदयपुर शहर है उस उदयपुर शहर के उत्तर पश्चिमी जो भाग है उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? मगरा की पहाड़ियां। विशेष तौर पे आपको ये बात ध्यान में रखनी है। अब उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों <coughs> नेक्स्ट क्या सवाल बन सकते हैं। अब बच्चों एक पठार ध्यान रखना, मानदेश का पठार। मैं यहाँ एक पठार लिखता हूं बच्चों, मानदेश का पठार, मानदेश का पठार, मानदेश का पठार। बच्चों याद रख, याद रखना, मानदेश का जो पठार है ये पड़ता है हमारे चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पड़ता है बच्चों?
चित्तौड़गढ़ में। उसके बाद हम बात करें बच्चों तो और क्या क्या सवाल बन सकते हैं यहाँ से। तो देखो बच्चों, ये जो हमारे उदयपुर वाला क्षेत्र है, इस उदयपुर वाले क्षेत्र में अपन ने कितनी पहाड़ियां पढ़ी? दो, एक मगरा और एक कौन सी है? गिरवा। एक बच्चों ध्यान रखना, एक टर्म्स बार बार पूछते हैं भाकर। एक टर्म्स पेपर में काफी बार पूछा गया है भाकर। भाकर, भाकर क्या है? तो भाकर ध्यान रखना बच्चों, जो पूर्वी सिरोही है, सिरोही का पूर्वी भाग, तो पूर्वी सिरोही की तीव्र ढाल, पूर्वी सिरोही की तीव्र ढाल वाली पहाड़ियां, वाली पहाड़ियां। ध्यान रखना बच्चों, पूर्वी सिरोही की तीव्र ढाल वाली पहाड़ियां क्या कहलाती है बच्चों? भाकर। क्या कहलाती हैं? भाकर। सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना बच्चों, पूर्वी सिरोही की तीव्र ढाल वाली जो पहाड़ी है उसे हम क्या बोलते हैं? भाकर। सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना। अब एक मैंने आपको शायद पढ़ा दिया क्या, देश हरो के नाम से? नहीं, चलो यहाँ लिखते हैं। एक बात ध्यान रखना बच्चों, देश हरो। एक बात ध्यान रखना बच्चों, देश हरो का पठार। देखो आपको पता है उदयपुर में अपन ने दो पहाड़ियां पढ़ी, एक जरगा और एक रागा। तो ध्यान रखना बच्चों, इधर ये उदयपुर के अंदर ये तो क्षेत्र है जरगा, ये क्षेत्र कौन सा है? जरगा पर्वत वाला क्षेत्र। और बच्चों ये वाला क्षेत्र है उदयपुर के अंदर रागा, कौन सा है? रागा क्षेत्र। ये भी कहाँ पड़ता है? उदयपुर में। बच्चों ये भी कहाँ पड़ता है? उदयपुर में। अब होता क्या है बच्चों, उदयपुर के अंदर जो है दो प्रमुख क्षेत्र हैं, एक जरगा और एक रागा। अब इनके मध्य क्या है बच्चों, इस प्रकार से क्षेत्र फैला हुआ है, और वो जो क्षेत्र फैला है बच्चों उसमें वर्ष भर, पूरे वर्ष भर जो है ये हरा भरा रहता है। क्या होता है बच्चों? हरा भरा। उदयपुर में जरगा व रागा पहाड़ियों के मध्य वर्ष भर जो क्षेत्र हरा भरा रहता है उसे हम बोलते हैं देश हरो। क्या बोलते हैं? देश हरो। या तो देश हरो के नाम से बोलते हैं, देश हरो के पठार के नाम से भी जानते हैं। तो मैं लिख देता हूं जरगा उदयपुर व रागा उदयपुर के मध्य वर्ष भर वर्ष भर हरा भरा भाग, वर्ष भर हरा भरा भाग ही देशहरों के नाम से देशहरों का पठार है, देशहरों का पठार है। इसका मतलब क्या होता है बच्चों, इस वाले क्षेत्र में क्या होता है, वर्ष भर हरी भरी पहाड़ियां रहती हैं। इस कारण जो है हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो है ये क्षेत्र हरा भरा है, इस कारण इसे क्या बोलते हैं, देशहरों का पठार। कुछ एक दो फैक्ट और हैं अरावली संबंधित जो मैं आपको लिखवा देता हूँ। देखो बच्चों, अरावली को अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से जाना जाता है। अब क्या क्या नाम है, कैसे कैसे जानते हैं, तो वो अपन को सारे ध्यान में रखने हैं। देखो बच्चों, यदि मैं बात करूं अरावली पर्वतमाला का नाम, अरावली पर्वतमाला का नाम, भाई क्या क्या नाम है इसके। तो देखो बच्चों, अरावली पर्वतमाला के हमें बहुत से नाम दिखाई देते हैं। बहुत से क्या नाम है सर, सवाल भी आते हैं क्या? बिल्कुल सवाल आते हैं बच्चों। देखो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चों, अरावली जो पर्वतमाला है, इस अरावली पर्वतमाला को <clears throat> बूंदी के अंदर, अरावली पर्वतमाला को बूंदी के अंदर जो है बच्चों, ये हम आड़ा वाला पर्वत कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? आड़ा वाला पर्वत। क्या बोलते हैं बच्चों? आड़ा वाला पर्वत, ध्यान रखना। अब अरावली की बात करें तो अरावली को विष्णु पुराण के अंदर, विष्णु पुराण में, विष्णु पुराण में हमें अरावली जो है उसका नाम मिलता है बच्चों परिपत्र। क्या नाम मिलता है बच्चों? परिपत्र, ध्यान रखना। और यदि हम बात करें तो इसी पहाड़ियों को बाड़मेर के अंदर, अरावली को बाड़मेर के अंदर जो है वो हम मालानी की पहाड़ियां कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? मालानी की पहाड़ियां। क्या बोलते हैं बच्चों? मालानी की पहाड़ियां, ध्यान रखना ये बात। और हम बात करें बच्चों <clears throat> तो अलवर में, अलवर में इसे हम हर्षनाथ की पहाड़ी कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? हर्षनाथ की पहाड़ी, हर्षनाथ की पहाड़ी। बच्चों एक तो पहाड़ी है हर्ष की, वो तो सीकर में है, और एक है हर्षनाथ की पहाड़ी। ध्यान रखना बच्चों, हर्षनाथ की पहाड़ी अलवर में है और हर्ष की पहाड़ी कहाँ पे है? सीकर में। उदयपुर में बच्चों इसे अडावाटा कहते हैं। उदयपुर में क्या बोलते हैं बच्चों इसे? अडावाटा। उदयपुर में इसके नाम क्या मिलते हैं हमें? अडावाटा। क्या मिलते हैं बच्चों? अडावटा, अडावटा। क्या मिलते हैं बच्चों? अडावटा। हरियाणा के अंदर, हरियाणा में इसे बोलते हैं बच्चों हम धौसी की पहाड़ी। क्या बोलते हैं बच्चों? धौसी की पहाड़ी, पहाड़ियां। ध्यान रखना बच्चों। तो ये कुछ बातें थी, बाकी आप लिख सकते हैं कि इसे हम जालोर क्षेत्र में या सांचौर क्षेत्र में सुंडा की पहाड़ियाँ कहते हैं, सीकर में इसे मालखेत की पहाड़ियाँ कहते हैं। ठीक है, ये कुछ नाम है जो आपको विशेष तौर पे ध्यान में रखने हैं। ये पूछा गया है कि बूंदी में अरावली को किस नाम से जानते हैं, तो क्या बोलोगे? अड़ावाटा की या आड़ावाला पर्वत। अब एक लास्ट टॉपिक और बचाता है हमारा अरावली का महत्व, उसको पढ़ लेते हैं। तो हेडिंग डालते हैं अरावली का महत्व। क्या आखिर अरावली का महत्व क्या क्या है बच्चों? तो देखो बच्चों ध्यान रखना, हेडिंग डालते हैं अरावली पर्वतमाला का महत्व। अरावली पर्वतमाला का महत्व। बच्चों ध्यान रखना, यदि स्टेटमेंट फॉर्म के अंदर सवाल पूछेगा, यदि लंबे सवाल बनाएगा तो यहाँ से बनाएगा। कहाँ से बनाएगा? यहाँ से। इस कारण आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि अरावली पर्वतमाला के क्या क्या महत्व है। यहाँ से पेपर में सवाल काफी बार पूछा गया है, ध्यान रखना बच्चों। अब क्या सवाल बन सकता है यहाँ से, तो आप देखोगे अरावली जो पर्वतमाला है उसके यदि हम महत्व की बात करते हैं तो आपको बताएं अरावली पर्वतमाला के बहुत से महत्व हैं। बहुत से क्या क्या महत्व है सर, थोड़ा बताइए महत्व के बारे में। तो देखो बच्चों, सबसे पहले तो अरावली पर्वतमाला के महत्व की बात करें नंबर वन, तो अरावली पर्वतमाला में आपको पता है बहुत से क्या रहती हैं, जनजातियां। तो सबसे पहली बात तो अरावली पर्वतमाला, अरावली पर्वतमाला प्रमुख जनजातियों का घर है, प्रमुख जनजातियों का घर है। पहला सवाल आपको पता है, जैसे बात करूं मैं तो एक आती है गरासिया, एक आती है जनजाति भील, एक आती है डामोर, एक आती है सहरिया। ये सारी जनजातियां कहाँ रहती है बच्चों? अरावली के क्षेत्रों में, पहाड़ों के अंदर। तो इस कारण क्या बोलते हैं अरावली को? जनजातियों का घर। अब देखो बच्चों, अब आपको एक बात पता है कि अरावली पर्वतमाला के अंदर जनजाति जब रहती हैं <clears throat> तो आपको पता है वहीं पर डिपेंड है वो, भाई खाते भी वहीं से हैं और अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति भी कहाँ से करती है? अरावली से। तो अरावली पर्वतमाला के अंदर जो है ये जो जनजाति हैं जिन्हें हम बोलते हैं आदिवासी लोग, क्या बोलते हैं बच्चों? आदिवासी, ये हम कह सकते हैं जनजातियों, आदिवासी जनजातियों के द्वारा के द्वारा यहाँ पर कृषि की जाती है। और कृषि का नाम क्या है बच्चों? झूमिंग। क्या नाम बच्चों? झूमिंग। और इसे ही हम बोलते हैं बच्चों स्थानांतरित, इस कृषि क्या बोलते हैं? स्थानांतरित कृषि की जाती है। अब आपको सब क्या है कृषि, तो सुनो बच्चों, देखो मैं आपको स्थानांतरित जो कृषि है उसके बारे में आपको मैं समझाता हूँ। देखो बच्चों, ये क्या करते हैं जनजाति वाले जो लोग जो होते हैं, ये जंगलों में रहते हैं और जंगलों में जब रहते हैं तो ये क्या करते हैं बच्चों, जंगलों का जो पहाड़ी, पहाड़ों का जो ढलान वाला भाग होता है, उस पहाड़ों के ढलान वाले भाग में क्या करते हैं, जो सूखे वृक्ष होते हैं उन सूखे वृक्षों में आग लगा देते हैं और आग लगाने के बाद में वो वृक्ष जल जाते हैं। और जैसे वृक्ष जलते हैं बच्चों तो आपको पता है उनकी राख बन जाती है और राख बन के वहीं फैल जाती है। अब जैसे वर्षा का सीजन आता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, उन पहाड़ी वाले भागों के अंदर ये मक्का की जो कह सकते हैं बीज डाल देते हैं। और अब पता है आपको वर्षा से ऊपर का जो भाग का पानी है, चोटी का पानी, वो ढलानी भागों में बहकर आता है, इस कारण पानी मिल जाता है और ये वहां पर कृषि करते हैं, खेती करते हैं। इसको हम स्थानीय नाम से बोलते हैं स्थानांतरित या झूमिंग कृषि। और ध्यान रखना, ये जो कृषि है वो एक से तीन वर्ष के लिए की जाती है एक स्थान पे, उसके बाद ये उस स्थान को छोड़ के चले जाते हैं। और ध्यान रखना, इस कृषि को अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। कहीं पर इसे झूमिंग, कहीं पर इसे मिल्पा, कहीं पर इसे रोडेशिया, कहीं पर इसे जो है स्थानांतरित कृषि के नाम से भी जानते हैं। बच्चों ध्यान रखना, इसमें मुख्यतः जो है किसकी फसल बोते हैं, मक्का की। तो सिंपल सी बात समझाई मैंने आपको, आदिवासी जनजाति के द्वारा पर्वतीय भाग के ढलानी जो क्षेत्र होते हैं उनमें जंगलों को जलाकर वहां मक्का की बीज डालकर एक से तीन वर्ष के लिए खेती की जाती है, जिसे हम स्थानांतरित या झूमिंग कृषि कहते हैं। अब बच्चों सवाल क्या पूछेंगे आपसे, सवाल पूछेंगे स्थानांतरित झूमिंग कृषि कौन कौन सी जनजाति करती है और इसके क्या क्या नाम है। तो बच्चों ध्यान रखना, मैं एक बात ध्यान रखना बच्चों, एक जनजाति है हमारी गरासिया। क्या नाम है बच्चों? गरासिया। गरासिया जनजाति जो है, गरासिया जो जनजाति है, ये बच्चों ध्यान रखना हमारे राजस्थान के एक जिला है सिरोही। जिला कौन सा बच्चों? सिरोही। वहां पर ये निवास करती है। और ये जो कृषि करती है जिसको बोलते हैं स्थानांतरित झूमिंग कृषि, इस कृषि को बोलते हैं बच्चों वालरा। क्या बोलते हैं? वालरा। तो सवाल पूछेंगे कि अरावली पर्वतमाला में गरासिया जनजाति के द्वारा कौन सी कृषि की जाती है, तो क्या बोलोगे बच्चों? वालरा कृषि। क्या बोलोगे बच्चों? वालरा कृषि। बस ये दो बात ध्यान रखनी है। गरासिया जनजाति के द्वारा सिरोही के भाग में वालरा कृषि की जाती है। कौन सी कृषि की जाती है बच्चों? वालरा। इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद बात करते हैं बच्चों नंबर सेकंड। <coughs> सेकंड की बात करें बच्चों तो एक जनजाति है हमारी भील। नाम क्या जनजाति का? भील जनजाति।
और भील जनजाति जो है बच्चों, ये भील जनजाति निवास करती है हमारे उदयपुर में। कहाँ निवास करती है बच्चों? उदयपुर में। और भीलों के द्वारा इस प्रकार की जो कृषि की जाती है, उस कृषि को बोलते हैं बच्चों चिमाता। क्या बोलते हैं बच्चों? चिमाता। ध्यान रखना बच्चों, सवाल आए यहाँ से काफी बार और सवाल आएँगे आगे कि भील जनजाति के द्वारा अरावली क्षेत्र में जो कृषि की जाती है उसे हम किस नाम से जानते हैं, तो क्या बोलोगे बच्चों? चिमाता। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों नंबर तीन। तीस तीन नंबर पे जो जनजाति है उसका नाम है बच्चों डामोर। नाम क्या जनजाति का? डामोर। डामोर जो जनजाति है, डामोर जनजाति कहाँ निवास करती है बच्चों? तो ध्यान रखना, डामोर जनजाति का जो मुख्य भाग है जहाँ निवास करती है वो है बांसवाड़ा डूंगरपुर। कौन सा है बच्चों? बांसवाड़ा डूंगरपुर। बांसवाड़ा डूंगरपुर में निवास करती है जनजाति, नाम क्या है उसका? डामोर। और ध्यान रखना, ये जो कृषि करती है इस प्रकार से, उस कृषि को बोलते हैं दजिया कृषि। क्या बोलते हैं बच्चों? दजिया कृषि। क्या बोलते हैं बच्चों? दजिया कृषि। और ध्यान रखना, एक जनजाति आती है बच्चों, उसका नाम है सहरिया। कौन सी है बच्चों? सहरिया। और ध्यान रखना, राजस्थान की सबसे खूंखार जनजाति भी कौन सी है? सहरिया। आप कभी चल मत जाना वहां पे, मार देंगे लोग आपको। और सहरिया जनजाति जो है बच्चों, ये पाई जाती है मुख्यतः बारह के अंदर, बारह जिले में। कहाँ मिलती है बच्चों? बारह जिले में। और ये जो कृषि करती है बच्चों, इस कृषि को बोलते हैं बत्रा। क्या बोलते हैं बच्चों? बत्रा। ध्यान रखना, मैंने आपको चार पॉइंट बताए कि आदिवासियों के द्वारा अरावली भाग में कृषि की जाती है, जिसे हम स्थानांतरित या झूमिंग कृषि के नाम से भी जानते हैं। लेकिन कुछ जनजातियां अपने निवास स्थान के आसपास जो कृषि करती हैं, उनके वहां कुछ स्थानीय नाम भी है। जैसे मैंने कहा कि गरासिया जनजाति सिरोही के अंदर निवास करती है और जो कृषि करती है उसका नाम है वालरा। क्या नाम है? वालरा। भील जनजाति जो कृषि करती है उसका नाम है उद, ये चिमाता, और कहाँ पे करती है? उदयपुर में। डामोर जनजाति जो कृषि करती है उसका नाम है बच्चों दजिया, और ये करते कहाँ पे है? बांसवाड़ा और डूंगरपुर में। और सहरिया जनजाति जो है ये पाई जाती है बारह जिले में, और ये जो कृषि करती है उसे बोलते हैं बच्चों बत्रा कृषि। क्या बोलते हैं? बत्रा कृषि। ये आ गया अरावली पर्वतमाला के महत्व। अब बात करते हैं नंबर तीन पे, तीसरा महत्व क्या है बच्चों? तीसरा महत्व ये है बच्चों, अरावली जो पर्वतमाला है, ये अरावली पर्वतमाला, अरावली अरावली पर्वतमाला एक महान जल विभाजक रेखा है। ध्यान रखना ये बात, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। अरावली पर्वतमाला एक महान जल विभाजक रेखा है। अब बच्चों कैसे है जल विभाजक रेखा, तो ध्यान रखना अरावली पर्वतमाला जो है बच्चों, इस अरावली पर्वतमाला को हम 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा के नाम से भी जानते हैं। तो मैं एक क्वेश्चन लिख देता हूँ यहाँ पे, अरावली पर्वतमाला को, अरावली पर्वतमाला को 50 सेंटीमीटर या 500 mm मिलीमीटर समवर्षा रेखा, समवर्षा रेखा के नाम से भी जानते हैं। बच्चों ये सवाल वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। अरावली पर्वतमाला को 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा या हम कह सकते हैं कि इसे 500 मिलीमीटर समवर्षा रेखा के नाम से भी जानते हैं। अब ये क्या मामला है, कैसे जल विभाजन करती है, सुनना बेटा देखो आराम से। ये हमारा इस प्रकार से बात करूं मैं तो ये बच्चों हमारा ये भाग कौन सा है, राजस्थान का भाग है। <clears throat> ठीक है, अब आपको पता है अरावली पर्वतमाला यहां से लेके इस प्रकार से जो है वो कर्णवत फैली हुई है। इस प्रकार से क्या है हमारी अरावली पर्वतमाला फैली हुई है। देखो बच्चों सुनना आराम से, ये जो अरावली पर्वतमाला है आपको पता है इसका ये जो भाग है इसको बोलते हैं अरावली पर्वतमाला के पश्चिम का भाग। देखो टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक वर्षा होती है लगभग राजस्थान में 100 सेंटीमीटर। अब चूंकि अरावली बिल्कुल बीच से गुजर रही, इस कारण कितना मान लिया अपन ने 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा। इसका मतलब एक बात तो समझ में आ गई कि अरावली पर्वतमाला कारण जो है हमारी वर्षा जो है वो क्या होती है, उसमें डिफरेंस पाए जाते हैं, इस कारण से बोलते जल विभाजक रेखा। अब देखो बच्चों आपको पता है ये वाला क्षेत्र कौन सा है, पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश। अब एक बात ध्यान रखना, ये जो अरावली पर्वतमाला है ये पूरा भाग कौन सा है, मरुस्थल का। अब यदि अरावली पर्वतमाला यों बजाय यों होती तो आपको पता है ये मरुस्थल यहाँ से यहाँ चला जाता। इसका मतलब एक बात समझ में आ रही है कि अरावली पर्वतमाला मरुस्थल के जो पूर्ववर्ती विस्तार है, मतलब जो पूर्व की ओर फैलेगा मरुस्थल, उसको रोकती है। क्या करती है, रोकती है। दोबारा सुनना, ये वाला पूरा भाग क्या है बच्चों, मरुस्थल। अब आपको पता है अरावली पर्वतमाला इस प्रकार से बैरिकेड का काम करती है, इसको रोकती है। अब यदि अरावली पर्वतमाला इस प्रकार से खड़ी है तो आपको पता है पश्चिम से पूर्व की ओर मरुस्थल नहीं जा पाएगा, इस कारण ये जो है मरुस्थल के पूर्ववर्ती विस्तार को भी रोकती है। अब देखो बच्चों 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा है, महान जलवायु रेखा कैसे है, देखो आपको पता है इस प्रकार से हमारे एक मानसूनी पवनें आती हैं और इन मानसूनी पवनों को बोलते हैं अरब सागरीय मानसूनी, अरब सागरीय मानसून, जो क्या आपको पता है बांसवाड़ा ज़िले के अंदर प्रवेश करता है। यहाँ से जो मानसून आता है इस प्रकार से, उसे हम बोलते हैं बच्चों बंगाल की खाड़ी का मानसून। क्या बोलते हैं बच्चों? बंगाल की खाड़ी का मानसून। और आपको ये पता है कि सबसे पहले कहाँ प्रवेश करता है? राजस्थान में, झालावाड़ ज़िले के अंदर। अब आपको पता है बच्चों, जो उत्तर पश्चिमी जो भाग है, यहाँ से जो चक्रवात आते हैं, जिसको आगे पढ़ेंगे अपन जलवायु में। देखो, अभी मेरा उद्देश्य यहाँ मानसून समझाना नहीं है आपको, यहाँ केवल इस शब्द को डिफाइन करना है। बाकी जहाँ जब अपन जलवायु पढ़ेंगे तो विस्तार से पढ़ेंगे कि मानसून किस प्रकार से अरावली प्रभावित करती है, क्या फैक्टर है। सुनो देखो बच्चों, ये जो भाग है ये आपको पता है, इसे बोलते हैं पश्चिमी विक्षोभ। क्या बोलते हैं बच्चों? पश्चिमी विक्षोभ, जिसके कारण क्या होती है? मावठ। अब आप देखो बच्चों, ये अरावली जो है इसकी वजह से मानसून शाखा क्या हो रही है? प्रभावित हो रही है। इधर तो अरावली के इधर तो कौन सा है? अरब सागरीय मानसून। इधर कौन सी है? बंगाली खाड़ी का मानसून। और यहाँ उत्तर पश्चिमी भाग में कौन सा है? तो क्या बोलेंगे? ये पश्चिमी विक्षोभ, ये भूमध्य सागरीय चक्रवात, जिससे क्या होती है? शीतकाल में वर्षा, जिसे हम बोलते हैं मावठ। इसका ध्यान रखना बच्चों, ये हमारे राजस्थान में वर्षा को प्रभावित करती है। चूंकि अरब सागरीय मानसून की दिशा जो है वो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर है। अरब सागरीय मानसून जो है उसकी दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर है। और अरावली की दिशा भी कैसी है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर। इस कारण अरब सागरीय मानसून की शाखा के समानांतर अरावली पर्वतमाला होने के कारण ये अरब सागरीय मानसून की शाखा राजस्थान में बिना वर्षा किए या अल्प वर्षा किए आगे निकल जाती है। इस कारण राजस्थान का जो भाग है वो क्या हो जाता है? सूखा। इस कारण कह सकते हैं कि अरावली पर्वतमाला जो है ये राजस्थान में वर्षा के वितरण को प्रभावित करती है। क्या करती है बच्चों? वर्षा के वितरण को प्रभावित करती है। तो मैं यहाँ एक लाइन लिखता हूँ जो आपको ध्यान में रखनी है बच्चों। क्या ध्यान रखनी है कि अरावली अरावली पर्वतमाला की दिशा अरब सागरीय मानसून के समानांतर पाई जाती है। अरब अरावली पर्वतमाला की दिशा अरब सागरीय मानसून के समानांतर पाई जाती है। इस कारण इस कारण इस कारण राजस्थान में राजस्थान में वर्षा कम होती है, वर्षा कम होती है। सिंपल से एक बात ध्यान रखना, हालाँकि आपको जलवायु पढ़ाऊँगा तो विस्तार से बताऊँगा मैं। राजस्थान में आपसे कोई पूछे वर्षा कम क्यों होती है, तो सिंपल सी बात बोलना बच्चों, अरब सागरीय मानसून की जो दिशा है वो अरावली के समानांतर है, इस कारण राजस्थान का अधिकांश भाग क्या हो जाता है बच्चों, सूखा रह जाता है। दूसरी बात क्या है बच्चों, आगे देखो महत्व, अरावली, अरावली खनिज संसाधनों की दृष्टि से, खनिज संसाधन की दृष्टि से एक संपन्न प्रदेश है। बच्चों ये लाइन का मतलब क्या है, अरावली पर्वतमाला में आपको पता है बहुत से खनिज पाए जाते हैं और बहुत से खनिजों में यदि हम बात करें जिप्सम है, रॉक फास्फेट है, लोहा है, तांबा है, है ना। इस कारण क्या है, अरावली पर्वतमाला में बहुत से क्या पाए जाते हैं बच्चों, खनिज। और जैसे खनिज पाए जाते हैं तो उस कंडीशन में ये क्या है, खनिजों की दृष्टि से एक संपन्न प्रदेश है। कौन सा है बच्चों, अरावली पर्वतमाला। सिंपल सी बात ध्यान रखना बच्चों। नेक्स्ट बात क्या करते हैं बच्चों, नेक्स्ट मैं देखते हैं कि राजस्थान में, राजस्थान में कुछ नदियों का उद्गम, कुछ नदियों का उद्गम अरावली से होता है, अरावली से होता है। मतलब कुछ नदियों का उद्गम भी कहाँ से होता है बच्चों, अरावली से। जैसे कि आपको पता है बनास है, उसका उद्गम कहाँ से होता है बच्चों, खमनोर की पहाड़ी से। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट महत्व की, तो अरावली पर्वतमाला सबसे इंपॉर्टेंट बात, अरावली एग्जाम्पल लिख लेना यहाँ पे बनास, बेड़च है, गंभीरी है ना, बहुत सारे, लेकिन आप बनास लिख लेना केवल। अरावली पर्वतमाला मरुस्थलीय विस्तार को पूर्वी भाग की ओर जाने पर में जाने पर रोकती है, रोकती है। इसका मतलब क्या है बच्चों? अरावली पर्वतमाला है वो मरुस्थल के विस्तार को कम करती है। किधर जाने से? पूर्वी भाग में जाने से। और देखो बच्चों महत्व क्या है, आपको पता है अरावली पर्वतमाला के अंदर बहुत से पेड़ पौधे हैं, और जब पेड़ पौधे हैं तो क्या ज्यादा पाई जाती है? जैव विविधता। और यहाँ पर क्या है? बहुत जंतु पाए जाते हैं। इस कारण अरावली पर्वतमाला को, अरावली पर्वतमाला को जंतुओं का आश्रय स्थल भी कहते हैं, आश्रय स्थल भी कहते हैं। मतलब आपको पता है यहाँ बहुत सारे, जैसे सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य है, सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य किसमें है? अरावली पर्वतमाला के अंदर। तो आपको पता है बहुत जंतु, जीव जंतु क्या पाए जाते हैं वहाँ पे, आसानी से विचरण करते हैं, घूमते हैं। इस कारण मैं कह सकता हूँ कि बहुत से जीव जंतु क्या है बच्चों, घर है। और ध्यान रखना एक बात और, अरावली पर्वतमाला, अरावली पर्वतमाला बंगाल की खाड़ी के मानसून को, बंगाल की खाड़ी के मानसून को रोककर वर्षा करती है, वर्षा करवाती है, वर्षा करवाती है। अपन पढ़ के आए थे बच्चों, देखो पीछे भी मैंने कहा, देखो समझो, इधर से क्या आ रहा है? बंगाल खाड़ी का मानसून, और आपको पता है जैसे ये मानसून यहाँ जाएगा तो क्या मिल जाएगा इससे? अवरोध। अवरोध कारण क्या होगा? हमारा जो पूर्वी भाग है उस पूर्वी भाग में, दक्षिण पूर्वी भाग में क्या हो जाएगी? वर्षा। और पता है आपको राजस्थान के झालावाड़ जिले में वर्षा किससे होती है? बंगाल खाड़ी के मानसून से। और ध्यान रखना बच्चों एक बात और, अरावली पर्वतमाला जो है इसमें आपको पता है बच्चों कि यहाँ पर वनस्पति है, और वनस्पति होने के कारण बहुत से उद्योग यहाँ पे क्या है, विकसित हो चुके हैं। कौन से वनस्पति आधारित उद्योग। तो ये कुछ महत्व थे हमारे अरावली पर्वतमाला को लेकर। तो ये अपना सेकंड टॉपिक अरावली पर्वतमाला आज जो है कंप्लीट पूरा हो चुका है। मैं इतना विश्वास दिलाता हूँ आपको, इनको पढ़ने के बाद आप अरावली प्री और ये आर ए एस का प्री और मेंस एग्जाम, साथ में राजस्थान के जितने भी छोटे एग्जाम हैं, चाहे Pashu-parichar हो, कांस्टेबल हो, पटवारी हो, रीट हो, सेकंड ग्रेड हो, फर्स्ट, फर्स्ट ग्रेड हो, जितने भी एग्जाम है उन सब एग्जाम में आप इन वीडियो को प्रॉपर नोट्स बनाओ, आराम से पढ़ो, समझो। उसके बाद में यदि कोई बात समझ में नहीं आती है तो आप कमेंट में हमसे, आप जो कमेंट में पिन करके उस बात को पूछ सकते हो। बच्चों आराम से नोट्स बनाओगे तो ये चीज़ें आपको लाइफ टाइम काम आएंगी। क्योंकि आपको पता है चीज़ें चेंज होती नहीं है और जो चेंज होगी मैं आपको करवा दूंगा। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, मेरी मेहनत आपको रियल में लगता है कि सर मेहनत करते हैं हमारे लिए, तो आपको अपने फीडबैक देने चाहिए कमेंट्स के अंदर, और जो है इस वीडियो को अधिक से अधिक क्या करना चाहिए, शेयर। क्योंकि आपको पता है बच्चों, जितना आप सपोर्ट करोगे उतना ही आपके लिए कार्य करने का मन करेगा। ठीक है, तो ऑल द बेस्ट।